क्या आपने कभी सोचा है कि अमेरिका, जापान, रूस जैसे देशों की सेना इतनी एक्टिव कैसे रहती है किसी दूसरे देश को लेकर? जैसे चीन भारत की सीमा पर एलएसी के 19 किलोमीटर अंदर आ गया था, यानी 19 किलोमीटर भारत की सीमा में घुस गया था। और भारतीय सेना कुछ दिनों के बाद पता चला जब दोनों सेनाओं का गलवान घाटी में आमना सामना हुआ। उसके बाद ही इसरो ने अपनी सैटेलाइट एलएसी की तरफ घुमाया। उसके पहले किसी को कानों कान खबर तक नहीं लगी। इसका क्या कारण हो सकता है? क्यों भारतीय सेना को चीन की सेना का पहले से ही लोकेशन पता नहीं था? इसका सबसे बड़ा कारण है कि भारतीय सेना की जो भी सैटेलाइट है उसको इसरो हैंडल करता है। इसरो अपने मिशन को लेकर काफ़ी व्यस्त रहता है, चाहे वो मिशन लॉन्च हो या नए मिशन को लेकर हो। इसरो के पास इतना समय नहीं होता कि वह केवल सीमाओं की निगरानी कर सके और उसी सैटेलाइट से इसरो और बहुत से अपने काम करता है, जैसे मैपिंग, वेदर और बहुत से ऐसे कारण है। इसी कारण जब सेना द्वारा इसरो को किसी बॉर्डर को निगरानी के लिए कहा जाता है तो इसरो अपना काम बंद करके सीमाओं की निगरानी करना शुरू कर देता है और जानकारी इकट्ठा करके सेना तक पहुंचाता रहता है। इसीलिए इसरो को छः सात सैटेलाइट ऐसे बनाना होगा जिसे केवल भारतीय सेना ही हैंडल करे और 24 घंटे अपने सीमाओं की निगरानी की जा सके, जिससे भारतीय सेना चीन और पाकिस्तान जैसे देशों पर पूरी तरीके से निगरानी कर सकेंगे। इसरो को छः सात सैटेलाइट इसलिए कि जिससे अगर फिर कभी चीन एलएसी पार करे तो तुरंत का तुरंत उसे खदेड़ा जा सके। इसीलिए सेना को पूरी तरह से डेडिकेटेड सैटेलाइट चाहिए, क्योंकि उन्हें एनिमी की पॉइंट टू पॉइंट बदलती हुई लोकेशन चाहिए होती है। न केवल सैनिकों की संख्या बल्कि उनके द्वारा बनाए गए पुल, टेम्परेरी सड़क या फिर उनकी जितने हथियार हैं वो कौन से हैं, उनकी रेंज क्या है, ये सब जानकारी की ज़रूरत होती है। तो अगर सेना के पास डेडिकेटेड सैटेलाइट हो तो तीनों काम यानी नेविगेशन, कम्युनिकेशन या इंटेलिजेंस गैदरिंग ये सब ज़्यादा सटीकता से हो पाएगी। जैसे हाल ही में चीन गलवान घाटी में युद्ध अभ्यास के नाम पर बीस हजार से ज़्यादा सैनिक लेकर आ गया था और बाद में बोलता है यहाँ हम पहले से ही हैं, यह हमारा एरिया है। तो छः सात सैटेलाइट हो जाने पर चीन ऐसा नहीं बोल पाएगा, इसलिए ये सैटेलाइट बहुत ही ज़रूरी है। हालांकि हमारे पास पहले से ही एक सर्विस मौजूद है जिसका नाम डीएसए है, यानी डिफेंस स्पेस एजेंसी, लेकिन उसकी तरफ से अभी और भी प्रयास करने की ज़रूरत है, जिसके लिए हमने भारत सरकार और रक्षा मंत्रालय को एक पत्र भी लिखा है। ऐसे ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए।